फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप बहुत ही अच्छे होंगे और आपका LIC ऑफ इंडिया का जो कैरियर है वो बहुत बढ़िया चल रहा होगा। सो फ्रेंड्स, आज आप सभी के लिए जो मैं वीडियो लेके आया हूँ वो एक LIC के नए प्लान से रिलेटेड है। मैं जीवन धारा टू की बात नहीं कर रहा फ्रेंड्स, ये वाला प्लान आज ही लॉन्च हुआ है, आज ही उसका नोटिफिकेशन आया है और उस प्लान का नाम है LIC का Index plus. एंड मैं आशा करता हूँ कि सबसे पहले यह इन्फॉर्मेशन आपको मेरे थ्रू ही मिल रही होगी, बिकॉज जैसे ही मैंने नोटिफिकेशन देखा LIC की, मैंने सोचा अपने सभी यूज़र्स के लिए, अपने सभी इंश्योरेंस एडवाइजर्स के लिए ये वीडियो मैं रिलीज़ करूँ और इस वीडियो के थ्रू बहुत ही आसान भाषा में, बहुत ही सरलता से इस प्लान की सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करूं जिससे कि उनको समझ आ जाए। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है दीपक कुमार प्रसाद और आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल पे जिसका नाम है Investment Path. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और मेरी पहले की भी वीडियोस देखें जो कि LIC से रिलेटेड है, उन प्लान कॉम्बिनेशन से रिलेटेड है और न्यूज़ से रिलेटेड है। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे कि इस प्लान के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, सटीक इन्फॉर्मेशन सभी इंश्योरेंस एडवाइज़र को मिल जाए। सो गाइज, LIC ने जो प्लान लॉन्च किया है आज, उसका नाम है Index plus plan. इसका टेबल नंबर है 873, ये टेबल नंबर है। इस प्लान का जो मैंने थंबनेल पे लिखा है, शेयर बाजार के शानदार कमाई के साथ साथ इंश्योरेंस का भी फायदा। LIC के और भी प्लान्स हैं, लेकिन इस प्लान में ये है कि एक तीर से दो निशान है, यानी कि शेयर मार्केट के जो रिटर्न्स हैं वो भी आपको मिलेंगे, साथ ही साथ इंश्योरेंस भी मिलेंगे अगर आप कस्टमर हैं तो। आप अगर किसी कस्टमर को पॉलिसी देते हैं तो आप ये बता सकते हैं। इसमें सिर्फ शेयर मार्केट ही टर्म यूज़ नहीं है, शेयर मार्केट की टॉप 50 कंपनी और टॉप 100 कंपनी में आपका पैसा, इसमें जो कस्टमर है उनका निवेश होगा। तो बहुत ही शानदार प्लान लॉन्च हुआ है ये LIC का। आपको मैं नोटिफिकेशन दिखाता हूँ LIC की, जो कि आज रिलीज़ हुआ है। तो ये है नोटिफिकेशन, आप देख सकते हैं इसमें डेट 5th February 2024 का दिखा रहा है और यहाँ पे लिखा हुआ है LIC of India introduces new plan LIC's index plan, table number है 873। अब यहाँ पे ये बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लिखी है, आप अगर ये पढ़ेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे, इसीलिए ये मैंने वीडियो बनाई है कि यहाँ जो ये इन्फॉर्मेशन लिखी है इन्हीं को सरल भाषा में और अलग-अलग स्लाइड्स के थ्रू मैं आपको दिखा पाऊँ, समझा पाऊँ, जिससे कि आपको ये क्लियर हो जाए। तो गाइज़, यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं कि LIC of India announced the launch of its new unit link insurance product, यानी कि LIC of India ने जो नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है ये यूनिट लिंक इंश्योरेंस प्लान है, यानी शेयर मार्केट से लिंक इंश्योरेंस प्लान है और इसका नाम है LIC index plus, ये प्लान का नाम है। टेबल नंबर है 873। जो इसका डेट है लॉन्चिंग का वो आज का है 5 फरवरी का।
और ये सेल के लिए अवेलेबल होगा, यानी जो कस्टमर्स हैं इसे पर परचेज कर पाएंगे 6 फरवरी 2024, यानी कल से ये प्लान अवेलेबल होगा ख़रीदने के लिए और आपको सेल करने के लिए। जो LIC का ये इंडेक्स फंड प्लान है, जो ये नया प्लान लॉन्च हुआ है, ये एक यूनिट लिंक प्लान है, यानी कि शेयर मार्केट से लिंक है, नॉन पार्टिसिपेटिंग प्लान है। यानी नॉन पार्टिसिपेशन का मतलब होता है कि शेयर मार्केट से लिंक है बट डिविडेंड इसमें कुछ मिलता नहीं है। और इसमें इंडिविजुअल लाइफ इंश्योरेंस प्लान भी है, यानी कि ये complete combo, power pack combo है प्लान, जिसमें कि आपको इंश्योरेंस की बेनिफिट मिलेगी और शेयर मार्केट की भी रिटर्न्स की बेनिफिट मिलेंगे। अब यहाँ पे पता करते हैं कि index plus plan है क्या। तो according to LIC press release, जो प्रेस रिलीज मैंने अभी आपको दिखाया उसके अकॉर्डिंग LIC का इंडेक्स प्लान एक यूनिट लिंक प्लान है, जो कि मैंने आपको बता चुका हूँ। रेगुलर प्रीमियम प्लान है, यानी कि आपको मंथली या हाफ ईयरली या ईयरली ये प्रीमियम जैसे नॉर्मली पे करना होता है, जितने साल के अपने प्लान लिया उसी हिसाब से पे करना होगा। और इंडिविजुअल लाइफ इंश्योरेंस प्लान है, यानी कि लाइफ इंश्योरेंस प्लान है जो कि लाइफ इंश्योरेंस कवर इसमें देता है, साथ ही साथ सेविंग्स के थ्रू। इसमें एक और बेनिफिट होती है कि गारंटेड एडिशन भी दिया जाता है। शेयर मार्केट में कुछ गारंटी होता नहीं है, लेकिन यहाँ पे शेयर मार्केट के रिटर्न्स के अलावा कंपनी गारंटेड एडिशन देगी कुछ परसेंटेज एनुअल प्रीमियम का, जो कि होगा क्या, उस, आ, उससे परसेंटेज से जो गारंटेड एडिशन है उससे शेयर मार्केट के यूनिट खरीदे जाएंगे, जिससे कि आपका मैच्योरिटी अमाउंट अच्छा खासा इंक्रीज होगा। तो ये है index plus plan की डेफिनेशन उसके बारे में। गाइस एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि एक ऐप है Navi ऐप, जो कि मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रहा हूं। बेनिफिट ये है कि इसमें दस रुपये से आप म्यूचुअल फंड में निवेश कर सकते हैं और एक रुपये से आप गोल्ड में यानी Digital Gold में निवेश कर सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया ऐप है ये, तो आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और इससे फ़ायदा ये होगा कि आप Digital Gold अपने पैसे के हिसाब से सेव कर सकते हैं। एक रुपये से शुरू है तो आप दस का, पचास का, सौ का खरीद के इकट्ठा कर सकते हैं। तो गाइस इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहें तो ये ऐप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं अगेन अपने टॉपिक पे, वीडियो पे। तो इसमें यह है कि important feature of LIC index plan, यानी कि इस प्लान की क्या-क्या खासियत है उसके बारे में हम डिस्कशन करते हैं। सबसे पहला जो है वो है minimum and maximum entry age and maturity age. Her plan का कुछ minimum and maximum entry age होता है और मैच्योरिटी एज भी, तो वही यहाँ पे डिस्कस किया गया है कि जो मिनिमम एज है वो नब्बे दिन का है, कंप्लीट होना चाहिए, और मैक्सिमम एज जो है वो पचास या साठ साल होना चाहिए, depending on basic sum assured. यहाँ पे सम एश्योर्ड के ऊपर जो वो मैक्सिमम एज है वो डिपेंड करेगा।
अब मैच्योरिटी का जो मैक्सिमम मिनिमम एज है वो है एटीन ईयर्स, जो कि कंप्लीट होना चाहिए, और मैक्सिमम एज मैच्योरिटी का है वो पचहत्तर या पिचासी। अगेन ये बेसिक सम एश्योर्ड के ऊपर डिपेंड करेगा। तो ये हो गया एंट्री एज और एग्जिट एज। अब बात करते हैं पॉलिसी टर्म की, कितने साल की ये पॉलिसी है। तो गाइस जो मिनिमम पॉलिसी टर्म है वो दस या पंद्रह साल है, depending on annualise premium premium. यहाँ पे अगेन आपके प्रीमियम और सम एश्योर्ड पे टर्म डिपेंड कर रहा है यहाँ पे। और जो मैक्सिमम टर्म है वो है पच्चीस साल, यानी मिनिमम दस से पंद्रह साल आपका होगा टर्म और मैक्सिमम पच्चीस साल तक के लिए ये प्लान आप कस्टमर को दे सकते हैं और कस्टमर इसे ले सकते हैं। अब बात करते हैं सम एश्योर्ड की। तो जो बेसिक सम एश्योर्ड है वो रेंज करेगा seven to ten times the annualise premium, यानी कि जो भी एनुअल प्रीमियम होगा उसका सेवन या टेन यानी सात गुना या दस गुना उसका रहेगा इसमें बेसिक सम एश्योर्ड जो आपका इंश्योरेंस रहेगा। तो ये क्लियर होना चाहिए। मान लीजिए आप अगर एनुअल प्रीमियम दे रहे हैं पचास हज़ार रुपये, तो उसका दस गुना पाँच लाख रुपये हो गए, तो यानी पाँच लाख का सम एश्योर्ड हो जाएगा। तो ये है बेसिक सम एश्योर्ड। अब हम बात करते हैं मिनिमम प्रीमियम रेंज की, यानी मिनिमम कितना प्रीमियम एक कस्टमर पे कर सकता है। तो मिनिमम प्रीमियम रेंज यहाँ पे किया गया है तीस हज़ार रुपये सालाना या फिर पंद्रह हज़ार रुपये हाफ ईयरली, पचहत्तर सौ रुपये क्वार्टरली और पच्चीस सौ रुपये मंथली। मंथली वाला जो है वो नैच के थ्रू डिडक्ट होगा। तो आप कस्टमर इसमें से चूज़ कर सकता है अपनी चॉइस से कि कौन सा वो प्रीमियम पेमेंट टर्म मोड लेना चाहेगा। मैक्सिमम प्रीमियम का कोई लिमिट नहीं है, वो टोटली डिपेंड करता है अंडर राइटिंग डिसीजन पे कि कितना अलाउ होता है एक पर्सन के लिए। तो ये भी आई होप कि क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं ऑप्शन टू चूज़ फंड। अब जैसे कि मैंने बताया कि ये शेयर मार्केट से लिंक है, तो यहाँ पे कस्टमर के पास ऑप्शन होगा चूज़ करने का दो प्लान में से। अब इस, इस प्लान के अंदर दो ऑप्शन दिए जाते हैं फंड के, वो है flexi growth fund and flexi smart growth fund. अब इन दोनों फंड के नाम से आपको समझने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल सा आप ये समझ लीजिए कि दो ऑप्शन है। एक तो ये कि निफ्टी फिफ्टी यानी कि जो शेयर मार्केट की टॉप फिफ्टी कंपनीज़ हैं, या फिर निफ्टी हंड्रेड या फिर टॉप हंड्रेड कंपनीज़ हैं। तो आपका जो पैसा है, आप मान लो पचास हज़ार रुपये एनुअल कर रहे हैं, तो वो पचास हज़ार रुपये टॉप फिफ्टी कंपनी में डिस्ट्रीब्यूट कराना चाहेंगे या टॉप हंड्रेड कंपनीज़ में। तो ये ऑप्शन में से आप चूज़ कर सकते हैं। तो निफ्टी फिफ्टी के अंदर सिर्फ इंडिया के टॉप कंपनीज ही आती हैं। मान लीजिए टॉप फिफ्टी कंपनी है, उसमें से कोई एक कंपनी परफॉर्म नहीं करती तो वो निफ्टी फिफ्टी के लिस्ट से बाहर आ जाती है, और जो कर रही होती है परफॉर्म वो उसके अंदर आ जाती है। तो यहाँ पे अच्छे रिटर्न्स मिलने के चांसेस होते हैं। तो ये हो गया ऑप्शन कि आपके पास ऑप्शन रहेगा, आप चूज़ कर सकते हैं फंड। अब इसमें इनके अलावा और क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं तो उसकी बात कर सकते हैं। यहाँ पे पार्शियल विड्रॉ अवेलेबल है, कुछ कंडीशंस होंगी जो कि आपको पॉलिसी के टाइम पे और पॉलिसी टर्म के ऊपर डिपेंड करेगा। इसके साथ-साथ इसमें जो है सर्वाइविंग होने पे, यानी कि कंप्लीट टर्म कंप्लीट हो जाता है एंड डेट ऑफ मैच्योरिटी हो जाता है, तो उस टाइम पे जो भी यूनिट का फंड वैल्यू होगा वो पेएबल होगा कस्टमर को, यानी उस टाइम पे जो भी चल रहा होगा रेट आपके यूनिट्स का, जो शेयर्स लिए गए हैं इंडेक्स फंड के, उस हिसाब से आपको मैच्योरिटी दे दी जाएगी। वैसे अगर हम देखें तो निफ्टी फिफ्टी को अगर हिस्ट्री तो 15 परसेंट ऑन एन एवरेज जब से शेयर मार्केट लॉन्च हुआ है तब से दे रहा होता है। हालांकि कोई गारंटी नहीं है, पंद्रह परसेंट एवरेज है और उससे ज़्यादा ही दे सकता है। अब आते हैं नेक्स्ट कि जो अमाउंट पेएबल है डेथ के केस में वो डिफर करेगा, यानी डिपेंड करेगा कि वेदर जो लाइफ इंश्योरेंस की डेथ है वो रिस्क शुरू होने से पहले हुई है या उसके बाद हुई है। तो हमेशा ये ध्यान रखना कि जब भी पॉलिसी आपकी शुरू होती है उसके बाद ही डेथ कवर स्टार्ट होता है। उसके बाद है refund of mortality charges are subject to terms and condition. अब इसमें जो मोर्टेलिटी चार्जेस हैं, यानी कि जो जब हम इंश्योरेंस लेते हैं तो उसमें मोर्टेलिटी चार्जेस लगते हैं, तो उसका रिफंड डिपेंड करता है कुछ सर्टन टर्म्स एंड कंडीशन के, वो भी आपको पॉलिसी लेने के टर्म पे आप उस चीज़ को क्लियर कर सकते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन है राइडर यूज़ करने का, जो कि है एक्सीडेंटल डेथ बेनिफिट का, तो एक ही राइडर अवेलेबल है, वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके साथ साथ इसमें एक ऑप्शन है पार्शियल विड्रॉ का, पाँच साल के बाद, यानी पाँच साल का इसका लॉकिंग है। पाँच साल के बाद आपके जो भी यूनिट इकट्ठे हुए हैं, जो भी आप प्रीमियम पे कर रहे हैं, उस प्रीमियम के बन रहे हैं, उसमें से पाँच साल के बाद आप कुछ रिडीम करके आप चाहो तो विड्रॉ भी कर सकते हैं, उसमें भी सर्टेन टर्म्स एंड कंडीशन रहेंगे। और अगेन ये प्लान जो है वो नॉन पार्टिसिपेटिंग प्लान है, यानी कि आपको जो भी पैसा है उसके पैसे वो टॉप फिफ्टी या टॉप हंड्रेड कंपनीज़ में लगेंगे, उन कंपनीज़ के प्रॉफिट मार्जिन से आपको कुछ मिलेगा नहीं, डिविडेंड इसमें नहीं मिलेगा, लेकिन जो भी आपके यूनिट्स के रेट बढ़ेंगे, जो निफ्टी फिफ्टी या निफ्टी हंड्रेड के यूनिट्स के भाव बढ़ेंगे, उस हिसाब से आपको मैच्योरिटी वैल्यू बढ़ेगी। और साथ ही साथ जो मैंने बताया शुरू में सेवन यानी सात गुना से दस गुना आपके एनुअल प्रीमियम का आपका सम एश्योर्ड भी रहेगा। सो गाइज ये था प्लान, आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा। अगर मैं आपको सिर्फ नोटिफिकेशन पढ़ के बताता तो आपको क्लियर नहीं होता। कुछ भी अगर अगेन डाउट है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं, मैं उसको क्लियर करने की कोशिश करूंगा। और अगेन रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि ये अवेयरनेस, ये इन्फॉर्मेशन सभी को मिल जाए। Thank you.